गोरी कवि अपने बेटे से कहती है, जग्गू बेटा, आप घर पे ही रहना, घर से बाहर मत जाना, आपको उड़ने नहीं आता है और जब तक मैं दाना लेके नहीं आऊँ तब तक आप उड़ने की कोशिश भी मत करना। गोरी कवि अपने बेटे को समझा करके दाना लेने चली जाती है। जग्गू घर पे अकेले बैठा था, तभी थोड़ी देर बाद उसका दोस्त चिड़िया का बेटा कुक्कू आ जाता है। चलो जग्गू, अब हम दोनों लोग यहाँ पे खेलते हैं, तुम्हें तो उड़ना नहीं आता, इसीलिए मैं तुम्हारे साथ खेलने आ जाता हूँ। तुम्हारी मम्मा मुझसे बोल के गई थी कि मैं तुम्हारे पास ही रहूँ। जग्गू, तुम भी जल्दी ही उड़ना सीख जाओगे, फिर हम दोनों आसमान में उड़ेंगे। लेकिन कुक्कू, मुझे उड़ना सीखना है, मुझे भी आसमान में ऊंचा उड़ना है, सबको उड़ता देखता हूँ तो मेरा भी मन करता। कुक्कू, क्या तुम मुझे आसमान में उड़ना सिखाओगे? तभी कुछ देर बाद गोरी कौवी आ जाती है। कुक्कू कहता है, मम्मा मेरा गन्ना खाने का बहुत मन है, कल आप जाके मेरे लिए गन्ना लेके आइएगा। गोरी कौवी कहती है, लेकिन मेरा बच्चा गन्ने के लिए तो मुझे बहुत दूर जाना पड़ेगा, तब तो आप अकेले रह जाएंगे, आपका ध्यान रखने के लिए कोई नहीं होगा। लेकिन आप मुझसे प्रॉमिस करो कि आप घर से बाहर नहीं जाओगे और उड़ने की कोशिश तो बिल्कुल भी नहीं करोगे। जग्गू अपनी माँ से प्रॉमिस कर देता है। जब गोरी कौवी अगले दिन चली जाती है तो कुक्कू आके जग्गू को उड़ना सिखाता है। जग्गू तो बहुत जल्दी ही उड़ना सीख गया। जग्गू कौवा पहली बार उड़ना सीखा था, उसे बहुत मज़ा आ रहा था। कुक्कू जग्गू को समझाता है, जग्गू तुम उड़ना तो सीख गए हो, लेकिन कभी भी ऊंचे आसमान में मत उड़ना, क्योंकि वहाँ पे हमें चीलों से खतरा होता है। शाम हो जाती है, कुक्कू चला जाता है। तभी गोरी कौवी आती है तो जग्गू खुशी से उछलता है, मम्मा मम्मा मुझे तो उड़ना आ गया है, कुक्कू ने मुझे उड़ना सिखा दिया है। गोरी कौवी तो जग्गू की बातें सुन के हैरान रह जाती है। जग्गू मेरे बच्चे, तुमने अभी अभी उड़ना सीखा है, इसीलिए ज़्यादा ऊपर उड़ने की कोशिश मत करना, हमेशा नीचे ही उड़ना। जग्गू अपनी माँ से कहता है, ठीक है माँ। फिर गोरी कौवी अंदर जाके जग्गू के लिए खाना बनाने लगती है। जग्गू कहाँ मानने वाला था। गोरी कौवी के अंदर जाते ही जग्गू आसमान में उड़ जाता है और खूब ऊंचाई पे उड़ने लगता है। वाह कितना मज़ा आ रहा है, ये सारे पक्षी मुझे जानबूझ के उड़ने नहीं देते थे और अपने आसमान में उड़ते थे। जग्गू अभी उड़ ही रहा था, तभी बड़ी चील वहाँ पे आ जाती है और कहती है, तुम कौवे के बच्चे, आज मैं तुम्हें अपना भोजन बनाऊंगी। मैं बहुत दिनों से भूखी हूँ, मुझे कोई भी भोजन नहीं मिला। जग्गू कौवा डर जाता है, हे भगवान, आज तो ये चील मुझे मार ही डालेगी, इससे बचने का कोई उपाय सोचता हूँ। तभी जग्गू कहता है, मैं दिखता बस काला हूँ, मैं कौवे का बेटा नहीं हूँ, मैं इस जंगल के चील रानी चील का बेटा हूँ। अगर तुमने मुझे खाया तो रानी चील तुम्हें मार डालेंगी। चील डर जाता है और कहता है, रानी चील तो मुझे मार ही डालेगी। फिर जग्गू अपनी जान बचा के अपने घर आता है और अपनी माँ गौरी से सारी बातें बताता है कि कैसे वो आसमान में उड़ने लगा था और उसे चील आके घेर लिया था। जग्गू अपनी माँ से माफ़ी मांगता है और कहता है, मम्मा, आज से मैं आपकी सारी बातें मानूंगा। story अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।